बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी चिकन bread balls की रेसिपी। बहुत ही इजी तरीके से हम इसको बनाने वाले हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है half cup mayonnaise, one teaspoon black pepper powder. नमक हम हस्ब ज़रूरत यूज़ करेंगे क्योंकि मेयोनीज़ में भी नमक होता है। One teaspoon red chilli flakes, एक छोटी साइज़ की रफली कटी हुई शिमला मिर्च। इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। अब इसे मैंने वन कप उबली हुई चिकन डाली है। चिकन को सिंपली मैंने थोड़ा सा नमक डाल के बॉईल कर लिया था और फिर इस तरह से श्रेड करके हम इसमें डाल देंगे। तो यहाँ पे सारी चीज़ों को हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब आपने जितने बॉल्स बनाने हो उसके मुताबिक आप ब्रेड स्लाइस लें और उसके एजेस निकाल दें। तो जो ब्रेड्स के एजेस वगैरह होंगे उसके हम ब्रेड क्रम्स बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सारे इसके निकाल दिए हैं। अब हम दो स्लाइस लेंगे और उस पर चम्मच की मदद से थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल दें ताकि थोड़े से नरम हो जाए। अब एक चम्मच तैयार किया हुआ मिक्सचर ब्रेड के सेंटर में रख दें। दूसरा ब्रेड स्लाइस उसके ऊपर रख के थोड़ा सा प्रेस कर दें। अब एक गिलास या कप की मदद से जहाँ पे हमने मिक्सचर रखा था हम इसको थोड़ा सा दबा लेंगे। थोड़ा सा दबाने के बाद साइडों को आप इस तरह से हटा लें। अब हाथ पे हल्का सा इसको टैप कर दें तो ये आसानी से निकल आएगा। तो इस तरह बहुत ही इजी तरीके से ये बॉल्स हमारे तैयार हो जाएंगे। अब यहाँ पे अगर आपको लगे कि ये अच्छी तरह से सील नहीं हुआ या इसकी फीलिंग नज़र आ रही हो तो आप इसको उंगलियों की मदद से इस तरह से दोबारा से प्रेस करके सील कर दें अच्छी तरीके से। लेकिन अगर आप गिलास को थोड़ा सा प्रेस करके इसको बनाएंगे तो ये बिल्कुल परफेक्ट बन जाएंगे। तो यहाँ पे हमने सारी बना ली है। अब यहाँ पे एक अंडा लेंगे, उसको पेंट लेंगे अच्छी तरीके से। अंडा पेंटने के बाद एक एक बॉल्स को हम इस तरह से अंडे में डिप करके और ब्रेड क्रम्स लगा देंगे। तो हम सारे बॉल्स इसी तरीके से तैयार कर लेंगे। बॉल्स तैयार करने के बाद अब इसको हम फ्राई करेंगे। यहाँ पे ऑयल को मैंने मीडियम हॉट रखा है क्योंकि अगर ऑयल अच्छी तरह से गर्म नहीं होगा और आप इसको ठंडे ऑयल में डाल देंगे तो ये बहुत ज़्यादा ऑयल सोक कर लेगा और आपके बॉल्स बहुत ऑयली बनेंगे। अगर आप इसको बहुत ज़्यादा गर्म ऑयल में फ्राई करेंगे तो ये जल जाएंगे ऊपर से। यहाँ पे बस हमने इसको इतना फ्राई करना है कि इसके ऊपर एक अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाए। तो बस इसको फ्राई करने में हमें दो तीन मिनट ही लगे हैं। तो यहाँ पे मैंने सारे बॉल्स फ्राई कर लिए हैं। तो तैयार है हमारे बहुत ही मज़े के, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये bread balls. तो अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। खुश रहे और खुशियाँ बांटते रहे। दुआओं में याद रखें। नेक्स्ट टाइम के लिए अल्लाह पामान।